रक्षा उत्पादन से जुड़े कर्मचारी नहीं कर पाएंगे हड़ताल। हड़ताल रोकने के लिए सरकार ने बदल डाले नियम। 26 जुलाई से प्रस्तावित हड़ताल को देखते हुए केंद्र सरकार ने रक्षा उत्पादन से जुड़े हुए सभी कर्मियों को हड़ताल नहीं करने का आदेश जारी किया है और इसके लिए सरकार ने नियमों को ही बदल दिया है। तो एक बड़ी महत्वपूर्ण खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है और इस खबर के अनुसार रक्षा संबंधी आवश्यक सेवाओं में शामिल कर्मियों के हड़ताल के खिलाफ सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। सरकार ने हड़ताली कर्मचारियों के विरुद्ध अध्यादेश जारी किया है और इसके तहत कर्मचारियों को अचानक से काम बंद करना महंगा पड़ेगा, यहाँ तक कि उन्हें जेल भी जाना पड़ेगा। यह अध्यादेश रक्षा संबंधी आवश्यक सेवाओं में शामिल कर्मियों के हड़ताल एवं किसी भी तरह के विरोध प्रदर्शन करने पर रोक लगाता है। आयुध निर्माणी बोर्ड यानी कि OFB से जुड़े बड़े संघों ने हाल ही में सरकार के OFB को निगम बनाने के फैसले के खिलाफ अगले अगले महीने से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने की घोषणा की थी, जिसको देखते हुए आवश्यक रक्षा सेवा अध्यादेश 2021 लाया गया है और एक राजपत्रित अधिसूचना के मुताबिक रक्षा उपकरण के उत्पादन, सेवा और संचालन में शामिल कर्मचारी या सेना से जुड़े किसी भी औद्योगिक प्रतिष्ठान के उत्पादन में शामिल कर्मचारियों के साथ ही रक्षा उत्पादों की मरम्मत और रखरखाव में कार्यरत कर्मचारी अध्यादेश के दायरे में आएंगे। कानून मंत्रालय द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक कोई भी व्यक्ति जो कि हड़ताल शुरू करता है या ऐसे किसी भी हड़ताल में भाग लेता है जो कि इस अध्यादेश के अंतर्गत गैर कानूनी है, तो उसे एक वर्ष की अवधि तक की जेल या फिर दस हज़ार रुपये जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। दरअसल जून में सरकार ने नीतिगत सुधार की दिशा में बड़ा कदम उठाते हुए करीब 200 साल पुराने आयुध निर्माण बोर्ड के पुनर्गठन के लंबित प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इसके तहत बोर्ड को अलग अलग सात कंपनियों में बदला जाएगा ताकि काम के प्रति जवाबदेही बढ़े। बोर्ड के पास इस समय हथियार और गोला बारूद बनाने के इकतालीस कारखाने हैं और इसी की वजह से लगभग सत्तर हज़ार से अधिक कर्मचारियों ने अनिश्चितकालीन हड़ताल करने की घोषणा की थी, लेकिन उसको देखते हुए केंद्र सरकार के द्वारा नया अध्यादेश लाया गया है और अब कर्मचारियों को हड़ताल नहीं करने की चेतावनी दी है।